मित्रो नमस्कार, वेलकम टू निर्जर ज्यान, स्वास्त चर्चा, हेल्थ डिसकसन के अंतरगत, हम आगे हैं आपके पास एक अब्रेट लेकर करोना वाइरस के संबन्द में कि अभी तक इसकी वस्तुव स्थिति क्या है या कहां तक पहुंची है, इससे निजात के क्या उप पाई है किस तरह के साफधानियों को बड़तना आवस्चक है, इसकी अभी तक कोई दबा तो अवैलेबल होने ही पाई है, कोई वैक्सिन अवैलेबल होने ही पाई है, कुछ निश्चित लक्षनों का धार पढ़ ही इलाज किये जा रहे हैं, तो इसमें देखने वाली बात यह है कि एहतियात ही बचाब है, साफधानी ही बचाब है, एक बार देख लेते हैं, अपड़ेट ले लेते हैं कि कोरोना वायरस की इस हिति क्या है, यह कहां तक पहुंचा है, और इससे हमें किन अस्तोरों पर तयारी करना होगा इन से निपटने के लिए, इससे बचने के सकता है, चलिए, लेटस और वीडियो, करोना वायरस, अब आगे क्या, करोना वायरस, अब देखो कुछने है क्या महामारी हो सकती है, जिस तरह की बिकट इसी हमनों के सामने आ रही है, तो सोचने वाली बात यहां पर यही है, कि आगे यहां किस रूप में पहुंचेगी, तो यहां पर notification तरह से एक सूचना है कि अभी तक more than 20 countries में यह फैल चुकी है दुनिया के 20 से जदा इससे प्रभावित हो चुके हैं और experts कर रहे हैं कि जो अभी जो इसका चलन है जिस तरह से आगे बढ़ रहा है और अधिक से अधिक लोग इसे infected होंगे इससे प्रभावित हों पर उसे घ्खोशिद कर सकता है लेकिन अभी तक ऐसी कोई घ्खोशना नहीं की गई है लेकिन फिर भी यह Europ我也 या अगली वैस्टिक महामारी हो सकती है अब जान लेते हैं कि महामारी किसे कहते हैं क्या होती है महामारी ठीक है महामारी के बार में जनकारी लिता है महामारी किसे घूसित कह जाता है तो देखो महामारी सब्द जो है यह जो वर्ड है महामारी सब्द है ना यह वर्ड जो है ऐसी संक्रामक विमारी के लिए इस्तेमाल कह जाता है जिसके खतरे का जो है एक ही समय दुनिया में अधिक से अधिक अधिक मस्तर पर लोग सामना कर रहे होते हैं अधिक से अधिक लोग प्रभावित होड़े होते हैं या दुनिया में एक बड़ा समुदा एक बड़ा तबका उससे प्रभावित हो रहा होता है जिससे निपटना एक चुनोती बन जाती है उसे हम वैस्विक महामारी का रूप देते हैं साल 2009 की बात करते हैं वर्स 2009 में यह ऐसा केस आये था स्वाइन फ्लू आप लोगों को याद होगा यहना कुछ वचों को नहीं भी याद होगा बट स्वाइन फ्लू का केस था इसका उदाहरन है उसमें भी ऐसी ही विकट सभी के सामने प फैलने का प्रमुकारण होता है संक्रमन जो है मनुष्य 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 में फैलता है अब देखो इबोला हुआ था स्वाइन फुलू हुआ था उसके बाद फिर यह इसका लेते हम भी डिसेंट में चल रहा है को ना वाइरस यह कहा जाता है कि सीफूड मार्केट से फै भी हम कहें कि संक्रमन जो है पहले जानवर से मनुष्य में आया मनुष्य में फैल रहा है ठीक है अब यहां पर देखो कि अभी तक मैंने पहले नोटिफाई किया है अभी तक कोई वैक्सिन उपलब नहीं है कोई ट्रीटमेंट अवैल लेवल नहीं है बस कुछ निश्य तक होती है और जिसकी प्रतिरोधक्षंता मजबूत होती है इसे स्क्रम महिलाओं की बात करें उनकी जो बॉड़ी का जो है कहने करता था पर जैक कुछ और गन्सेंट में कि वह अपने आपको ज्यादा प्रोटेक्टिव बनाती है उनकी प्रतिरोधक्षंता इम्यून सिस्टम प्रभावित हो सकती है इसे ऐसा वाग्यानि कहते हैं अब देखो महामारी की बात करते हैं किन पर सितियों में घोसित की जाती है तो कोरोना वायरस का संक्रवन जो है यह महामारी का धर्जा हासिल करने काफी कड़ी पहुच गया है जिस तरह से सामने आ रही है और चीन कर प कई दिसुन ने अपने मतलब चीन के नागरिकों के लिए अपने द्वार बंद कर दिया है कि टेंपरोरी ततकालिन पाबंदी लगा दी है ठीक है तो यह सब प्रिकोशनरी मेजर्स अपनाए गया है कई कंट्री द्वारा ओके चलो अब देखो इसके फैलाब के आसार देख काड़ी आ रही है पूरी जनकाड़ी एक क्लियर इंफोर्मिशन नहीं आ पा रही है विश्वश्वात संक्रण के महानिदेशक का भी काना है कि चीन के बाहर जो भी संक्रमन है उत्वरा सीमित है लिमिटेड है पट लेट सी वाट्स हैपनिंग आगे क्या हो रहा होगा अब संक्रमन की बात करते हैं तो अभी तक ना सेवेंटीन थाउजन ना दिस इस सेवेंटीन थाउजन सेवेंटीन थाउजन लोग जो है इसे इनफ्यक्टर परभावित हुए हैं और अभी तक टोटल थ्रिस्टिन हों के मृत्य हो गया जया और ज्यादा तर जो है ना मौस्ट 150 150 मामले अभी तक सामने आये हैं ठीक है और फिलिपिन्स में एक व्यक्ति की मिर्टियों भी हो चुकी है तो अभी तक जो वस्तु सिती है जो अप्डेट इंफॉर्मेशन है जो सामने आ रही है वह ही है कि इस विमारी का अस्तर है यहां तक पहुंचा है और आगे भी तो ऐसे चीन ने अपने नागडिकों के लिए पांच माहज पांच से छे दिनों में एक बहुत बड़ा विसाल बनाया है वह जो ट्रीटमेंट चाहाँ लेवल होगा होस्पीटल बनाया है इन परसितियों से निपटने के लिए तो और भी अपने मेजर्स ले रहे हैं हम पाकिस इस सरे माम लेगे पूश्टी होगी इसके करोना वाइडस के तो कहने का ताथ पर इस सिती जो है बहुत बिकट है तो अड़खास कर भारत के लोगों के लिए जहां कर हमारे जिसकी बात करें वैसे ही यहां पर हमारा जो चिकित सकी परनाली जो है हेल्थ सिस्टम जो है वैस अगले अपडेट के साथ कुछ अगर न्यू अपडेट आता है तो तब तक करें नमस्कार थेंक्यू